Hello Friends, Welcome to SideEffects Channel अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो सब्सक्राइब करेना specially for the testnet and complete video का अंड्रोल नहीं कियो अंड्रोल करेना only 399 रुपिस जिसमें complete GK, Mathematics, Reasoning, English, Current, Upgrade, Previous, Year, Question मिलेंगे सारे यह according to testnet शील बस मिलेंगे plus मेरे YouTube video दोनों ही most important है PDF and YouTube एक भी YouTube वीडियो में समात करना सारे इंपोर्टेंट है 500 प्लस YouTube वीडियो अप्लोड़ेड हो चुके है और PDF को भी अन्रोल कर लेना PDF के लिए study side effect at gmail.com में mail कर सकते हो तो कुछ आज मैं यह पार्ट 45 है gk model question का और इस पार्ट में मैं केवल current affairs की बारे में question लाया हूँ तो आप पढ़ सकते हो current affairs की question त्यारी कैसे कर देखो gk में तो सभी को लगता है मुझे भी लगता है आपको भी लगता है कि सारे ही question important पढ़ने के बार लगता है कि यह question आजाए यह question आजाए तो आपको अच्छे से पढ़ना है gk का तो पहला question जी के यह पहला question है आपका EWS quota जो आया था 2019 में ही आया था दा लोक सभा has passed the constitutional amendment bill to provide the reservation to the economical weaker section तो कौन से amendment थी हो 124th 124th amendment थी जो कि provide करेगी reservation to the economical weaker section जो कि general category वाले को economic weaker section में अगर वो eligible है तो उनको reservation मिलेगा 10% 10% मैंने यहां बताना भूल गया 10% reservation है तो यह question important है current refer के मताबिक which one is the first state in India to implement 10% quota for the economical weaker in general कडेर तो वो कौन सी first state थी जो implement की थी 10% quota को वो थी गुजरात option number B is a गुजरात तो देखो जितने भी मैंने 45 part बनाये हैं जितने भी 45 part बन चुके अभी तक बाद में और भी बनेंगे तो उसको क्या करो question को लिखो और answer directly आप एक notes बना लो one-liner की यह question है और इसका answer directly यह होगा तो इसे आपको याद रखने में आसानी होगी next question सारे current affairs के question आपको इस वीडियो मिलेंगे which famous singer is awarded with the भारत रतना award in the year 2019 तो नोबल अवार्ड बहुत important है टिसनेट से जब भी आएगा मैं आपको वीडियो के जरी बताऊंगा जरूर उसमें से भी और एक important भारत रतना है तो कौन से famous singer को मिला है वो है भुपन हजारिका और कौन से president को मिला है वो थे प्रणम मुकर जी अपसने भुपन हजारिका जो की famous singer थे which state government recently decided to exit from the center ambitious अविश्रमान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग योजना तो यह कौन से state है जो recently decide की थी exit from this योजना तो वो थी West Bengal option D याद रखना next question which city include Hindi as the official language to be used in court third official language used in its court तो वो है अबुदाभी option number B is अबुदाभी इंडिया फर्स्ट नेशनल फिल्म म्यूजियम ओपन इन तो वो कहां म्यूजियम ओपन हुआ फिल्म नेशनल इंडिया फर्स्ट नेशनल गॉवर्मेंट रिवोग्ड एलोंग साइड आर्टिकल 370 के साइड कौन सो रिवोग्ड हुआ है वो है आर्टिकल 35A option option तुछ में नहीं है इसलिए मैं आपको डारेक्ली लिख दिया हूं आर्टिकल 35A नेम ओफ दे स्कीम वीच वाज रिसेंटल अनॉंच फोर दा वाटर कॉंजर्वेशन एंड हाउस होल्ड पाइप्लाइन सप्लाइ बाई पी एम मौदी तो योजना का क्या नाम है मिशन का स्कीम का जल जीवन मिशन जल जीवन मिशन यह करेंट डफर्स का है कितने बार इसी पुछी की है टेसनेट में नेक्स्ट को सचन यूएस प्रेजडेंट डोनल्ड ट्रम्प रिसेंटली सो इंट्रेस्ट इन बाइंग वीच नेशन तो किसमें इंट्रेस्ट लिये थे हो ग्रिल नेंड में तो इस सब कोस्चन इंपोर्टेंट है और ऐसा ही आपको नोट सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को जिनने भी अप्लोडेर सारे देखना और पीडिएफ को भी एंड्रोल कर लेना थेंक यू